हाय दोस्तों, आज मैं आपके लिए 2007 में आई बॉलीवुड मूवी No Smoking को एक्सप्लेन कर रहा हूँ। ये फिल्म अनुराग कश्यप की तीसरी और जॉन अब्राहम की फेवरेट फिल्म है और इसे देखने के बाद शायद ये आपकी भी one of the best films में शामिल हो जाएगी, क्योंकि ये फिल्म एक यूनिक स्टोरी लाइन और पर्पस को सर्व करती है। तो चलिए बिना किसी देरी के कहानी को शुरू करते हैं। फिल्म की शुरुआत के नाम के शख्स से होती है, जो कि एक बहुत ही बड़ा चेन स्मोकर और एक बड़ा बिजनेसमैन होता है। कि अपनी नींद से जागता है और वो एक अनजान जगह पर होता है, जो कि उसे खुद भी समझ में नहीं आती है कि वो कहाँ पर है। ये जगह के के घर से बहुत दूर, यानी कि मुंबई से मीलों दूर साइबेरियन आर्मी बेस की होती है, जहाँ के को रशियन आर्मी की निगरानी में रखा गया है। के उठने के बाद यहाँ सिगरेट तलाश करता है और एक दरवाजे पर जाकर नॉक करके सिगरेट मांगता है, पर तभी उसके पीछे से गोली चलाई जाती है और के समझ जाता है कि उसको सिगरेट कभी भी नहीं मिलने वाली है। के को थोड़ी देर में बाहर बर्फ़ के ढेर पर बाथ टब और उसके बगल में रखा एक सिगरेट का पैकेट दिखाई देता है। सिगरेट देखते ही कि सब कुछ भूल जाता है और बेस का शीशा तोड़कर बिल्डिंग से बाहर कूदता है और सिगरेट उठाने के लिए भागता है। ये देखकर बाहर एक रशियन जवान के के पीछे राइफल लेकर दौड़ता है और उसे रोकने की कोशिश करता है, पर के उसकी बात नहीं मानता और लगातार सिगरेट उठाने के लिए भागता रहता है और इतने में ही वो जवान के के ऊपर फायरिंग कर देता है। के के गोली लगते ही के उस सिगरेट के पैकेट के पास पहुंचकर गिर जाता है, पर अभी भी उसका सिगरेट पीने का जुनून खत्म नहीं हुआ था और वो पैकेट में से एक सिगरेट निकाल कर उसको जलाने की कोशिश करता है, पर उसके पास माचिस नहीं होती है। कि जैसे ही उस जवान से माचिस मांगता है तो वो उसके मुंह पर गोली चलाता है और इसके बाद के की आंख अपने ही घर के बाथ टब में खुलती है, जहां वो सिगरेट सुलगा रहा होता है। के की वाइफ अंजलि उसके सिगरेट पीने की आदत से काफ़ी परेशान होती है और वो के के उस सिगरेट छोड़ने के लिए कहती है, पर के उसकी बात नहीं मानता है और कहता है कि उसे पता है कि कब, कैसे और क्या करना है। यानी कि के की पर्सनालिटी एक डोमिनेटिंग पर्सनालिटी है और सिगरेट को लेकर उसके लिए काफ़ी रफनेस है, जो किसी के भी कहने पर वो नहीं छोड़ने वाला है। के की मुलाकात इसके बाद अपने साइकियाट्रिक दोस्त से होती है और वो उसे बाथ टब के सपने के बारे में बताता है कि नहीं, ये सपना पहले भी कई बार देखा होता है और उसका दोस्त इस बार उसको एडवाइस देता है कि अगली बार वो सिगरेट का पैकेट उठाने की बजाय उस बाथ टब में कूद कर देखे कि उसमें क्या है। अब आज ही के दिन शाम को के ने अपने घर पर पार्टी रखी होती है, जहां के के दोस्त अपनी वाइफ्स के साथ आते हैं। कि अपने दोस्तों के साथ एक अलग रूम में बैठा सिगरेट सुलगा रहा होता है और अपनी भड़ास निकालता है कि दुनिया मेरे पीछे पड़ी हुई है, मुझसे सिगरेट छुड़वाना चाहती है और मैं नहीं छोड़ने वाला। दूसरी तरफ उसकी वाइफ उसके साथ में आए दोस्तों की वाइफ्स के साथ होती है और वो बताती है कि वो बहुत ही जल्द के को डिवोर्स दे देगी अगर उसने अपनी सिगरेट पीने की आदत नहीं छोड़ी। इसके बाद ही ये सब मिलकर एक रेस्टोरेंट में डिनर करने जाते हैं, जहां अंदर स्मोकिंग अलाउड ना होने पर के होटल के बाहर आकर स्मोक कर रहा होता है और तभी उसे उसका पुराना दोस्त अब्बास मिलता है। कि और अब्बास दोनों काफ़ी अच्छे दोस्त हैं और यंग एज से ही साथ में सिगरेट पीते थे। कि अब्बास को सिगरेट ऑफर करता है, पर अब्बास उसे लेने से मना कर देता है। कि उसके साथ ज़बरदस्ती करने लगता है, पर अब्बास तब भी उसकी बात नहीं मानता और कहता है कि उसने सिगरेट पीना छोड़ दी है क्योंकि वो अपनी वाइफ से बहुत ही ज़्यादा प्यार करता है।
अब्बास को बाहर के के साथ खड़ा देखकर अंजलि भी उससे बात करने आ जाती है। अंजलि नोटिस करती है कि अब्बास ने अपने राइट हैंड में ग्लव पहना हुआ है और उसने कानों में कोई अजीब सी मशीन लगा रखी है, जिस पर अब्बास उसे बताता है कि एक एक्सीडेंट में उसके हाथ की दो उंगलियां कट गई थी और उसके बाद से उसे कम सुनाई देने लगा था। अब अब्बास के के कहने पर भी सिगरेट नहीं पी रहा होता है तो के को लगता है कि अब उसकी वाइफ के सामने उसकी फजीयत हो रही है, तो वो अब्बास को ज़बरदस्ती सिगरेट पिलाने की कोशिश करता है और अब्बास उसे धक्का देकर गिरा देता है, जो कि के को वाकई बुरा लगता है। इसके थोड़ी देर बाद अब्बास अंजलि से मिलकर उसको प्रयोगशाला का कार्ड देता है और कहता है कि अगर वो के की सिगरेट पीने की आदत को छुड़वाना चाहती है तो वो बस उसे एक बार प्रयोगशाला में भेज दे, वहाँ काफ़ी अच्छे प्रोफेशनल्स हैं और सिगरेट छुड़वाने की हंड्रेड परसेंट गारंटी लेते हैं। इसके अगले ही दिन अंजलि के से प्रयोगशाला जाने के लिए कहती है, जिस पर के साफ मना कर देता है, पर वो उसे प्रयोगशाला का कार्ड ले लेता है और अपने काम के लिए निकल जाता है। इसके बाद के अपने भाई जे से मिलने हॉस्पिटल में जाता है। जे के अस्थमा होता है और उसका एक लंग पहले ही निकाला जा चुका है। यहाँ के की मुलाकात जे के डॉक्टर से भी होती है, जिसने अब्बास की तरह ही कानों में डिवाइस पहनी हुई थी और वो भी के को अपनी सिगरेट पीने की आदत को छोड़ने के लिए प्रयोगशाला जाने के लिए कहता है, पर प्रयोगशाला का नाम सुनकर के उसे भी इग्नोर कर देता है। इसके बाद के अपने ऑफिस में आ जाता है और यहाँ हम उसकी सेक्रेटरी एनी को देखते हैं, जो कि बिल्कुल उसकी वाइफ अंजलि की तरह दिखती है। एनी वैसे तो उसकी सेक्रेटरी थी, पर वो बार बार के के करीब आने की काफ़ी कोशिश करती है। के जब शाम में अपने घर वापस आता है तो देखता है कि उसकी वाइफ अंजलि उसे छोड़कर जा चुकी है। वो तुरंत अंजलि को फ़ोन लगाता है और उससे इसकी वजह पूछता है। अंजलि कहती है कि उसे उससे डिवोर्स चाहिए, अगर वो उसके साथ रहना चाहता है तो उसे अपने सिगरेट पीने की आदत छोड़नी ही पड़ेगी। अब के के सामने ये एक बड़ी मुसीबत थी, तो वो अब्बास को फ़ोन लगाकर प्रयोगशाला का अपॉइंटमेंट बुक करने के लिए कहता है। अब्बास इस बात से काफ़ी ज़्यादा खुश हो जाता है और तुरंत प्रयोगशाला के कॉल सेंटर में फ़ोन लगाकर के के लिए अपॉइंटमेंट बुक कर देता है, जहां हमें काफ़ी सारी लड़कियां दिखाई देती हैं जिन्होंने बुर्खा पहन रखा होता है। के अब्बास के बताए एड्रेस पर जाता है, पर यह किसी प्रयोगशाला का ना होकर कलकत्ता कारपेट्स की दुकान होती है, जहां कालीन बेची जा रही है। के दुकान के अंदर जाकर प्रयोगशाला के लिए पूछता है तो वहाँ पर बैठा एक आदमी एक यूनिक डिवाइस से के का हाथ स्कैन करता है, जिसमें के की सारी डिटेल्स निकल आती हैं कि वो एक रिच इंसान है और एक बड़ा चेन स्मोकर है। इसके बाद वो आदमी एक ढक्कन खोलकर के को सीढ़ियों के रास्ते नीचे जाने के लिए कहता है और के उन सीढ़ियों से उतरना शुरू कर देता है। के जैसे जैसे आगे बढ़ रहा था, ये जगह वैसे ही वैसे उसे गुमराह कर रही थी। ये जगह एक भूल भुलैया टाइप की बनी होती है और अंदर की तरफ बढ़ते हुए के को यहाँ काफ़ी सारे लोग एक जेल में एक साथ खड़े दिखाई देते हैं जो उसे घूर रहे होते हैं। के के समझ में नहीं आता है कि ये सब यहाँ पर क्या कर रहे हैं, पर वो आगे बढ़ते बढ़ते प्रयोगशाला के मेन हॉल तक पहुँच जाता है। यहाँ के को अंदर से किसी के चीखने की आवाज़ आती है, पर वो समझ नहीं पाता है कि उस इंसान के साथ अंदर क्या किया जा रहा है। और इसके बाद ही यहाँ अंदर से श्री श्री प्रकाश गुरु घंटाल बाबा बंगाली सियालदा वाले की एंट्री होती है, जो कि इस प्रयोगशाला के संचालक हैं और यहाँ हर चीज़ उनकी मर्ज़ी से ही होती है। के की सिगरेट छुड़वाने के लिए बाबा बंगाली उसके सामने काफ़ी बड़ा सा सिगरेट शास्त्र रख देते हैं। अब जाहिर सी बात है कि के इतना तो पढ़ने वाला नहीं था, तो बाबा बंगाली उसके सामने सिर्फ दो पेजेस का कॉन्ट्रैक्ट मंगवा देते हैं और के से साइन करने के लिए कहते हैं। के कहता है कि वो यहाँ सिर्फ बात करने के लिए आया है और कोई कॉन्ट्रैक्ट साइन नहीं करेगा।
पहले वो इस पूरे प्रोग्राम के बारे में बताएं। बाबा बंगाली उससे ज़्यादा सवाल ना करते हुए सीधा कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए कहते हैं, पर के ऐसा नहीं करता है। तो इस बात पर बाबा बंगाली के आदमी के को पकड़कर एक अजीब सी जगह में बंद कर देते हैं और इसके बाद जब के को होश आता है तो बाबा बंगाली उसके बगल में बैठे होते हैं और अब वो के को डराते हैं और के कॉन्ट्रैक्ट साइन करने के लिए तैयार हो जाता है। के से कॉन्ट्रैक्ट साइन करवाने के बाद बाबा बंगाली उससे इक्कीस लाख ग्यारह हज़ार एक सौ दस रुपये का चेक साइन करने के लिए कहते हैं और अपनी फ़ीस का एक रुपया अलग से कैश देने के लिए कहते हैं। सिगरेट छुड़वाने की इतनी फीस सुनकर के भड़क जाता है और बाबा बंगाली से कहता है कि वो पागल हो गया है क्या, वो अब इस प्रोग्राम को नहीं लेगा और यहाँ से जाने लगता है। इस पर बाबा बंगाली उसे बताते हैं कि यहाँ इस पाताल लोक में जो भी आता है उसे मेरा कहा मानना पड़ता है, वो सिर्फ सिगरेट को छोड़ता ही नहीं है बल्कि उसे यहाँ दफना कर भी जाता है। बाबा बंगाली के से कहते हैं कि बेटा आत्मा है तो शरीर ईश्वर है और आत्मा नहीं है तो शरीर नश्वर है, क्योंकि ये सब कुछ बकवास और फ्रॉड लगने लगता है, जो कि जाहिर सी बात है हर किसी को लगेगा। और वो यहाँ से निकलने की पूरी कोशिश करता है पर वो इस भूल भुलैया में फंस जाता है और घूम कर बाबा बंगाली के पास ही आ जाता है। के के भी समझ में आ गया था कि उसे अगर यहाँ से बाहर जाना है तो बाबा को पैसे देने होंगे, तो वो उस चेक पर साइन कर देता है और अब शुरू होता है सिगरेट छुड़वाने का असली खेल। बाबा बंगाली के को प्रयोगशाला के खतरनाक रूल्स बताते हैं, जिसे सुनकर के की पैंट ढीली हो जाती है। बाबा बंगाली उसे बताते हैं कि अब वो जब जब सिगरेट पिएगा तब तब उसके बुरे परिणाम उसको झेलने होंगे। वो कहते हैं कि पहली सिगरेट पीने पर हम तुम्हारे भाई जे को एक गैस चैम्बर में डाल देंगे जिसमें तुम्हारी ही आज तक की पी हुई हज़ारों सिगरेटों का धुआं भरा होगा और फिर उसका बचना न बचना तो ईश्वर के हाथ में है। हाँ, बाबा बंगाली उसको गैस चैम्बर भी दिखाते हैं जिसमें जे के डॉक्टर की माँ को रखा गया है। बाबा कहते हैं कि दूसरी सिगरेट पीने पर हम तुम्हारी सिगरेट पकड़ने वाली उंगलियां काट देंगे। और यहाँ बाबा के को अब्बास की दोनों उंगलियों का कटने वाला वीडियो दिखाते हैं और के के समझ में आ जाता है कि अब्बास की उंगलियां एक्सीडेंट में नहीं बल्कि प्रयोगशाला में सिगरेट पीने के लिए काटी गई थी। के को बताया जाता है कि बेटा अब भी अगर तुम नहीं माने और तुमने तीसरी सिगरेट पी ली तो हम तुम्हारी बीवी अंजलि को इस जीवन से मुक्त कर देंगे, लेकिन तुम अगर अभी भी बेशर्म निकले और तुमने इसके बाद भी सिगरेट पी तो तुम्हारे भाई और माँ में से किसी एक को मारना होगा। और अगर तुम ये सब कुछ होने के बाद भी तस्य मस्त नहीं हुए और तुमने पांचवी सिगरेट पी ली तो बेटा आत्मा है तो शरीर ईश्वर है और आत्मा नहीं है तो शरीर नश्वर है, बाकी तुम खुद समझदार हो। कि ये सब सुनकर भड़क जाता है और बाबा पे चिल्लाना शुरू कर देता है और तभी प्रयोगशाला का एक तगड़ा पहलवान आकर उसके मुंह पर मुक्का मारकर उसे बेहोश कर देता है। और इसके बाद जब के को होश आता है तो वो कलकत्ता कारपेट वाले की दुकान पर होता है, जो उससे कहता है कि आपकी गाड़ी पर कालीन चढ़ा दी गई है और अब आप यहाँ से जा सकते हैं। अब दूसरी तरफ हम देखते हैं कि अब्बास को प्रयोगशाला की तरफ से उसकी एक उंगली वापस कर दी गई है और उसमें एक यूनिक रिंग भी होती है जिसके थ्रू पहनने पर वो उंगली तुरंत उसके हाथ में फिट हो जाती है। और इसलिए ही अब्बास के के प्रयोगशाला जाने के लिए पीछे पड़ा हुआ था, अगर वो जाएगा तो उसको उसकी उंगलियां वापस मिल जाएगी।
के प्रयोगशाला से बाहर आने के बाद बाबा बंगाली को सीरियसली नहीं लेता है और वो सोचता है कि वो मेरे ऊपर 24 घंटे नज़र नहीं रख सकता है। वो ये बात फ़ोन करके जे के डॉक्टर को भी बताता है। डॉक्टर पहले तो के के ऊपर काफ़ी बरसता है क्योंकि के उसकी रिकमेंडेशन पर प्रयोगशाला ना जाकर अब्बास के रिकमेंडेशन पर गया था और इस वजह से डॉक्टर को प्रयोगशाला से कुछ भी नहीं मिलने वाला है। के इसके बाद अपनी गाड़ी में बैठे बैठे सिगरेट जलाने जा रहा होता है। के की गाड़ी के आगे जा रही एक गाड़ी में एक लड़की के को सिगरेट जलाने से मना भी कर रही होती है, पर के नहीं मानता है और लाइटर जला देता है और तभी उसकी गाड़ी के सारे शीशे फूट जाते हैं और के को सही सुनना बंद हो जाता है। अब के को अब्बास और डॉक्टर की तरह अपने कानों में मशीन लगानी पड़ती है और उसके समझ में आ जाता है कि उन दोनों ने भी मशीन क्यों पहनी हुई है। के इसके बाद अब्बास से मिलता है और उससे कहता है कि चाहे कुछ भी हो जाए वो सिगरेट पी कर रहेगा और वो देखेगा कि बाबा बंगाली उसका क्या उखाड़ लेगा। अब्बास उसको काफ़ी समझाता है कि अगर वो खुद से और अपने परिवार से प्यार करता है तो वो भूल कर भी ऐसा ना करे, पर के उसकी बात नहीं मानता है। के को लगता है कि बाबा की पहुंच सिर्फ इंडिया के अंदर ही होगी और अगर वो किसी दुनिया के दूसरे कोने में जाकर सिगरेट पिएगा तो बाबा उसे नहीं देख पाएगा और वो ऐसा ही करता है। वो इंडिया से काफ़ी दूर कहीं विदेश के किसी रेगिस्तान में जाकर सिगरेट पीता है और तभी वहाँ पर एक आदमी गटर के अंदर से निकलता है और के से बाबा बंगाली की फ़ोन पर बात करवाता है। बाबा बंगाली के से कहते हैं कि तुमने हमारी प्रयोगशाला का रूल तोड़ा है और उसके हिसाब से हमने तुम्हारे भाई को उठाकर गैस चैम्बर में डाल दिया है। के तुरंत वहाँ से भागकर बाबा बंगाली के पास आता है और बाबा बंगाली उसके भाई की जान बख्शने के लिए उससे दोबारा से इक्कीस लाख ग्यारह हज़ार एक सौ दस रुपये भरने के लिए कहते हैं और के को मजबूरी में ऐसा करना पड़ता है। के इस हादसे के बाद से ही समझ गया था कि बाबा बंगाली की नज़र हर तरफ है और वो चाहे कुछ भी कर ले वो उससे नहीं बच सकता है और इसको मानते हुए के सिगरेट पीना छोड़ देता है। के की मज़ेदार बात यह भी है कि वो अपने पूरे ऑफिस को नो स्मोकिंग जोन बना देता है ताकि अगर वो खुद नहीं पी रहा है तो दूसरों को भी नहीं पीने देगा, या अगर वो दूसरों को देखेगा तो उसका मन ललचाएगा, तो इसलिए उसने पूरे ऑफिस में सिगरेट पीना ही बैन कर दिया है। इसके कुछ टाइम बाद के का एक दोस्त एलेक्स क्यूबा से इंडिया आता है और फिलहाल क्यूबा से सिगार इंडिया लाकर बेचने जा रहा है। एलेक्स जब उसे सिगार ऑफर करता है तो के उसको समझाता है कि उसने सिगरेट पीनी छोड़ दी है, पर एलेक्स उसकी बात मानने को तैयार नहीं होता है और अपने सिगार के अगले इवेंट में के को मीडिया के सामने सिगार पीने के लिए कहता है। के मना करता है क्योंकि उसको बाबा बंगाली का डर होता है, पर एलेक्स और उसके चेले चपाटा ज़बरदस्ती उसके मुंह पर सिगरेट रखकर जलाने लगते हैं। के सिगार के जलने से पहले उसे अपने मुंह से थूक देता है, पर अब तक देर हो गई थी और उसे तुरंत पुलिस का फ़ोन आता है जो कि उसके घर पर ही खड़ी हुई थी और वो पुलिस वाले कहते हैं कि आपकी वाइफ अंजलि मिसिंग है और यहाँ काफ़ी सारे खून के निशान हैं। अब मज़े की बात यह है कि के इस इवेंट में अंजलि के साथ ही आया था और अब के के ढूंढने पर भी अंजलि उसको वहाँ पर दिखाई नहीं देती है। के समझ जाता है कि ये ज़रूर बाबा बंगाली ने करवाया होगा। के सबसे पहले भागकर अपने घर पर जाता है, जहाँ वो पुलिस वालों को बताता है कि ये बाबा बंगाली ने कराया है। पुलिस वाले उसकी किसी भी बात को समझ नहीं पा रहे होते हैं, तो वो उनका डाउट दूर करने के लिए प्रयोगशाला के कॉल सेंटर में फ़ोन लगाता है और फिर जाकर उसकी बात बाबा बंगाली से कराई जाती है, जो कि इस टाइम पर अंजलि की बॉडी का पोस्टमार्टम कर रहे होते हैं।
कि उससे कहता है कि पहली बात तो उसने सिगार पिया नहीं और दूसरी बात अगर पिया भी था तो उसे उसकी उंगलियां काटनी चाहिए थी, ना कि अंजलि को काटना चाहिए था। बाबा बंगाली के के कहने पर दोबारा से फुटेज चेक करवाते हैं और पाते हैं कि के सही कह रहा है, उसने सिगार को जलने से पहले ही मुंह से थूक दिया था। अब इस बात पर बाबा बंगाली फुटेज चेक करने वाले ढाई फीट के चौरसिया को तहखाने में डलवा देते हैं और के को अंजलि के लिए सॉरी बोलते हैं। के बाबा बंगाली से कहता है कि वो ये सारी बातें उससे नहीं बल्कि पुलिस वालों को खुद बताएं और एक पुलिस वाले को अपना फ़ोन पकड़ा देता है। पर पुलिस वाले जैसे ही फ़ोन पकड़ता है तो सामने से कोई भी नहीं होता है और के के दोबारा नंबर मिलाने पर वो नंबर मिलता ही नहीं है। अब पुलिस वाले के को लेकर थाने जा रहे होते हैं, पर तभी वो अब्बास को अपने घर पर बुला लेता है और उससे पुलिस वालों को सब कुछ सच सच बताने के लिए कहता है। अब्बास यहाँ पुलिस वालों के सामने के को झूठा साबित कर देता है कि अब्बास उसके हाथ की उंगलियां दिखाने को कहता है और यहाँ अब्बास की उंगलियां सही सलामत मिलती हैं और पुलिस वाले के को ही उसकी बीवी का कातिल मानने लगते हैं। पर के अभी भी हिम्मत नहीं हारता है और पुलिस वालों को लेकर कलकत्ता कारपेट की दुकान पर जाता है कि यहाँ नीचे प्रयोगशाला में जाने का रास्ता खोदने लगता है, पर उसे ऐसा कोई भी रास्ता यहाँ पर नहीं मिलता है। तो पुलिस वाला उसे एक घुमा कर थप्पड़ लगाता है और अपने साथ लेकर थाने चला जाता है। के स्टेशन पहुंचकर भी पुलिस वालों के सामने दावा करता है कि अगर वो सिगरेट पिएगा तो बाबा बंगाली उसे सजा देगा और सिगरेट पीना शुरू कर देता है। अब के जैसे जैसे सिगरेट पी रहा था तभी दूसरी तरफ हम देखते हैं कि उसका भाई जे हॉस्पिटल से निकलकर सुसाइड अटेम्प्ट्स करने लगता है और के की सिगरेट खत्म होने तक वो मर चुका होता है। और तभी पुलिस वालों को एक कहीं से फ़ोन आता है जो के को बताते हैं कि उसके भाई ने सुसाइड कर लिया है और उसके पास से एक सुसाइड नोट मिला है जिसने उसने तुम्हें और तुम्हारी सिगरेट पीने की आदत को अपनी मौत का जिम्मेवार बताया है। ये पुलिस वालों से कहता है कि ऐसा हो ही नहीं सकता क्योंकि मेरे भाई को हिंदी लिखनी और बोलनी आती ही नहीं है, वो जर्मनी में रहता है और सिर्फ जर्मन जानता है और उसकी ये मौत खुदकुशी नहीं बल्कि बाबा बंगाली ने उसे जान से मार दिया है। पुलिस वालों से के का ये ड्रामा और देखा नहीं जा रहा था तो वो लोग के को उठाकर लॉकअप में बंद कर देते हैं। कि जेल के अंदर सेल में गिरता है और उसकी आंख अब अपने घर के बाथटब में खुलती है क्योंकि अपने घर पर बाबा बंगाली की तरफ से आया हुआ एक पार्सल दिखाई देता है जिसमें उसने के के लिए सिगरेट शास्त्र भिजवाया होता है। कि बिना टाइम गवाए उस सिगरेट शास्त्र को पढ़ना शुरू कर देता है और पूरा पढ़ने के बाद उसे समझ में आता है कि साल के आखिरी जाने वाले मिनट और नए साल के पहले मिनट को ज़ीरो मिनट कहा जाता है और इसमें धूम्रपान किया जा सकता है। कि इसके बाद सिगरेट पीने नए साल की पार्टी में जाता है और वहाँ वो देखता है कि सिर्फ वही नहीं बल्कि सैकड़ों की संख्या में वहाँ लोग इस ज़ीरो मिनट में सिगरेट पीने आए होते हैं और वो यहाँ पर बाबा बंगाली को भी देखता है जो कि खुद सिगरेट पीने आया हुआ था। कि भीड़ को बाबा बंगाली को पकड़ने के लिए कहता है पर वो वहाँ से निकल जाता है। इसके बाद के की आग दोबारा से साइबेरियन आर्मी बेस में खुलती है जहाँ वो मूवी के स्टार्टिंग में था। के को अंजलि का फ़ोन आता है और वो उससे पूछती है कि तुम कहाँ पर हो, पर यह बात तो के को खुद भी नहीं मालूम होती है। के को अब दोबारा से बाहर पर रखा बाथ टब और सिगरेट का पैकेट दिखाई देता है। कि फिर से बिल्डिंग से कूद कर सिगरेट के पैकेट की तरफ भागता है और इस बार भी उसके पीछे एक जवान बंदूक लेकर दौड़ रहा होता है। के को अपने साइकेट्रिक दोस्त की बात याद आती है और इस बार वो सिगरेट ना फूंक कर उस बाथ टब में छलांग लगा देता है और यहाँ तो वो सीधा प्रयोगशाला के तहखाने में पहुंच जाता है। के को यहाँ वो सारे लोग दिखाई देते हैं जो कि उसे तब दिखाई दिए थे जब वो पहली बार प्रयोगशाला आया था और आज के उनके साथ ही एक कैदी बन चुका है।
यहाँ के को अपना बाथ टब भी दिखाई देता है। ये बाथ टब उसके घर का बाथ टब नहीं था, बल्कि साइबेरियन आर्मी बेस के पास रखा वो बाथ टब था जिसमें उसने छलांग लगाई थी। के को यहाँ पर शीशे के दूसरी साइड के दिखाई देता है, यानी कि अपना ही शरीर दिखाई देता है, जिसके साथ में अंजलि और बाबा बंगाली भी होता है। बाबा बंगाली डॉक्टर होता है और के का सिगरेट पीने का इलाज कर रहा होता है। के अपनी तरफ लगे टेलीफोन से अपने शरीर से बात करने के लिए कोशिश करता है, पर तभी उसका एक कैदी उसे बताता है कि उसने भी उसकी तरह बाबा बंगाली को उसकी फ़ीस का एक रुपया कैश नहीं दिया था, तो वो अपने शरीर से बात नहीं कर सकता है। इसके बाद के बाकी कैदियों के साथ अपने साइकेट्रिक दोस्त को प्रयोगशाला के अंदर जाते हुए देखता है और वो समझ जाता है कि उसके साथ भी अब वैसा ही होगा जैसा उसके साथ हुआ है। के को अब वो दो पुलिस वाले भी दिखाई देते हैं जो अंजलि के केस की उससे पूछताछ कर रहे थे। वो उनके करीब जाकर उनको मारना लगता है, पर वो उनके आर पार हो जाता है क्योंकि उसके पास अब शरीर नहीं था। इसके बाद ही इस तहखाने के सारे कैदियों को नहाने के लिए ले जाया जाता है, पर यहाँ नहाने के लिए पानी नहीं था, बल्कि आग ही आग दिखाई दे रही थी। के बाकियों के साथ साथ यहाँ इस आग में बुरी तरह झुलस जाता है और इसके बाद उसकी आग फाइनली अपने घर पर खुलती है और उसे अब पिछला कुछ भी याद नहीं आ रहा होता है। के थोड़ी देर में शीशे के आगे खड़े होकर देखता है कि उसके हाथ की सिगरेट पकड़ने वाली दो उंगलियां कटी हुई थी और उसे समझ में नहीं आ रहा होता है कि ये उसके साथ कैसे हुआ। इसके बाद मूवी के आखिरी सीन में के भी बाकियों की तरह दूसरों को प्रयोगशाला जाने के लिए रेकमेंड कर रहा होता है ताकि उसे भी उसकी खोई हुई चीज़ यानी कि उसकी उंगलियां वापस मिल सकें, और इसी के साथ इस मूवी की कहानी भी यहीं पर ख़त्म हो जाती है। पर अब बात करते हैं इस मूवी की एक इंटरेस्टिंग स्टोरी लाइन पर जो कि बहुत ही कंफ्यूजिंग थी। दरअसल प्रयोगशाला और बाबा बंगाली खान जैसा इस मूवी में कुछ था ही नहीं। ये सब के के दिमाग की एक उपज थी। के सिर्फ अपनी सिगरेट पीने की हैबिट को छोड़ना चाहता था, क्योंकि अगर वो ऐसा नहीं करेगा तो उसकी बीवी उसे तलाक दे देगी। इस फिल्म में अंजलि का भी कोई डबल रोल नहीं होता है और के ने उसे सिर्फ दो जगह इमेजिन कर लिया था, एक उसकी वाइफ और दूसरी उसकी सेक्रेटरी के रूप में। बाबा बंगाली सिर्फ एक नॉर्मल डॉक्टर था जो कि के की सिगरेट छोड़वाने के लिए उसका इलाज कर रहा था, that's it. आखिरी में के की अंतरात्मा जलने का मतलब था कि के ने अपनी सिगरेट पीने की हैबिट को त्याग दिया है। ये मूवी बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड है और उसके साथ साथ एक बहुत ही क्लियर मैसेज भी देती है कि एक इंसान अपनी ज़िंदगी में जो कुछ भी करना चाहे या अगर वो जो कुछ भी कर रहा है तो उसे ये समाज और इसकी व्यवस्था नहीं करने देगी और उस इंसान को उनके हिसाब से ज़िंदगी जीने को मजबूर कर देगी। अगर वो इंसान उनके हिसाब से चल दे तो वो बहुत खुश हो जाएगी और अगर वो नहीं चलता है तो सब मिलकर उसकी ज़िंदगी को झंड करने में कोई भी कसर नहीं छोड़ेंगे। देखिए लास्ट में कटी हुई उंगलियां यही बताती हैं कि अब वो दूसरों के इशारों पर चलने को तैयार है और दूसरों को प्रयोगशाला भेजने का मतलब है कि वो भी इस करप्ट सिस्टम का पार्ट बन चुका है। बहुत लोग इस मूवी में के के कैरेक्टर को इस मूवी के डायरेक्टर अनुराग कश्यप के रियल लाइफ से भी जोड़कर देखते हैं, क्योंकि No Smoking अनुराग कश्यप की तीसरी फिल्म थी और इससे पहले कि उनकी दोनों ही फिल्में पाँच और ब्लैक फ्राइडे सरकार की तरफ से बैन कर दी गई थी। और मूवी के लास्ट में के की उंगलियां कटी होने का मतलब सिर्फ ये नहीं था कि अब वो स्मोकिंग नहीं कर पाएगा, बल्कि ये भी हो सकता है कि अनुराग कश्यप अपनी फिल्म्स की स्क्रिप्ट नहीं लिख सकते हैं क्योंकि उनकी फिल्में बार बार बैन करी जा रही हैं और उनको मजबूर किया जा रहा है कि वो सिर्फ वो बनाएं जो कि दूसरे चाहते हैं।
अगर हम केवल No Smoking movie की बात करें तो ये एक कल्ट क्लासिक मूवी थी जो कि 2007 के हिसाब से लोगों को उतनी समझ में नहीं आई थी और बॉक्स ऑफिस पर बुरी तरह पिटी भी थी। पर इस फिल्म के रिलीज़ होने के कुछ सालों बाद लोगों को इसका मैसेज और इसकी टेक्निकलिटी समझ आई और तब से ये फिल्म लोगों की फेवरेट फिल्म्स में से एक बन चुकी है। आप क्या सोचते हैं इस फिल्म के बारे में, ये आप मुझे कमेंट करके बताइए। वीडियो पसंद आया हो तो आप वीडियो को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए। फिर मिलता हूँ आपसे एक ज़बरदस्त फिल्म की कहानी के साथ। तब तक के लिए आप लोग अपना ख्याल रखिए। Good bye.